हेलो फ्रेंड्स, मैं अजीत कुमार आपके यूट्यूब चैनल Competition Community पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो कैसे हैं आप सब लोग और कैसी चल रही है आप सबों की पढ़ाई? आशा करते हैं आप सब लोग काफ़ी अच्छे होंगे और आपकी पढ़ाई भी काफ़ी अच्छी चल रही होगी और आप हम लोगों के प्रीवियस वीडियोस को कंटिन्यू देख रहे होंगे। ठीक है, तो आज हम लोगों का narration का ये थर्ड लेक्चर है। narration का हमारा ये थर्ड लेक्चर है, थर्ड क्लास है। ठीक है, इसके पहले narration पार्ट वन और पार्ट टू को आप सबों ने ज़रूर से देखा होगा और यदि आप में से किसी का narration पार्ट वन पार्ट टू छूट गया है तो आई रिक्वेस्ट यू कि आप उसको ज़रूर से देख लें, सो that कि आज से हम लोग उनके आगे की चीज़ों को जहाँ से कंटिन्यू करेंगे इसको समझने में प्रीवियस कॉन्सेप्ट की ज़रूरत पड़ेगी। ठीक है, तो इसके पहले हमने आपको जो कुछ भी पढ़ाया है उसको आप ज़रूर से देखें। narration पार्ट वन पार्ट टू को ज़रूर से देखिए और देखने के बाद narration पार्ट थर्ड से आप कंटिन्यू कीजिए ताकि आपको आगे की चीज़ों को सीखने में, जानने में, समझने में और क्वेश्चन को सॉल्व करने में कहीं कोई दुविधा परेशानी न हो। ठीक है, चलिए तो अब बिना किसी विलंब के हम लोग आगे बढ़ते हैं और कुछ इन्फॉर्मेशन हम आपको वंस अगेन रिपीट करते चले। हम लोगों का ये जो वीडियो है फ्रॉम फर्स्ट ऑफ मार्च से एक मार्च से तीन टाइम स्लॉट में जा रहा है। पहला सुबह के बारह बजे, दूसरा दोपहर के ढाई बजे और तीसरा शाम के पाँच बजे। ठीक है, तीन टाइम स्लॉट में हम लोग आपको ये चीज़ें अवेलेबल करवा रहे हैं। ठीक है, इंग्लिश के यदि बात करें तो इंग्लिश का जो आपका वीडियो है ये every day Monday to Friday, every week में, प्रत्येक वीक में ये मंडे टू फ्राइडे में लगातार पाँच दिन आपको शाम में पाँच बजे मिल रहा है। ठीक है, तो अब तक यदि आपने हमारे यूट्यूब चैनल Competition Community को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको ज़रूर से सब्सक्राइब कर लें। बेल आइकन को हिट करना बिल्कुल भी न भूलें ताकि हमारे वीडियोज़ के सारे नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहें। ठीक है, और हाँ, यदि वीडियो आपको अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी न भूलें। ठीक है, और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इसको शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों का सिलेक्शन हम लोग करवा सकें। ठीक है, चलिए इसके आगे कुछ और चीज़ें हम आपको बताते चले। हम लोगों का मंडे टू फ्राइडे में जो भी क्लास चलता है, मंडे टू फ्राइडे में हम लोग आपको जो कुछ भी पढ़ाते हैं, जो कोई भी टॉपिक या जिस किसी भी टॉपिक के जिस किसी भी कॉन्सेप्ट तक आपको पढ़ाया गया होता है, उन सबों का आपको पीडीएफ तो मिलता ही है। इनका प्रैक्टिस शीट भी हम हम लोग आपको अवेलेबल करवाते हैं। ये दोनों ही चीज़ें अवेलेबल है कहाँ पे, तो हमारे वेबसाइट पे और हमारे ऐप पे। तो हमारे वेबसाइट या ऐप पे जाके आप अपना मोबाइल नंबर पुट करके उसको वेरीफाई करवा के फ्री ऑफ कॉस्ट खुद को रजिस्टर कर लें और हमारे पीडीएफ और हमारे जो प्रैक्टिस शीट है इन सबों का आप मज़ा लेते रहें। क्यों मज़ा लें, क्यों इसका यूज़ करें, ताकि आपको जो कुछ भी पढ़ाया गया है आप उसका प्रैक्टिस करें। ठीक है, और जो भी चीज़ें हम लोग आपको यहाँ पे पढ़ाते हैं, चाहे वो इंग्लिश हो, मैथ हो, रीजनिंग हो या जो कोई भी सब्जेक्ट हो, ठीक है, तो आपके जो चार सब्जेक्ट आपके SSC exam में पूछे जाते हैं, चाहे वो सीजीएल हो या सीएचएसएल हो, उन सबों का कंप्लीट पैकेज आपको यहाँ पे अवेलेबल है। और कंप्लीट पैकेज का पूरा कंप्लीट प्रैक्टिस शीट भी आपको हम लोग संडे को प्रोवाइड कराते हैं, ठीक है। तो इसमें कहीं भी किसी भी प्रकार का कोई भी हिडन चार्ज इंक्लूड नहीं है, बिल्कुल ये फ्री है, ठीक है। तो आप इसका मज़ा ले सकते हैं, ठीक है। अब आगे वीडियो को और narration पार्ट थर्ड को कंटिन्यू करने के पहले हम अपने बारे में आपको बताते चले। दोस्तों, मैं Ajit Kumar, faculty of English language, faculty of English language, ठीक है। तो चलिए अब फटाफट हम लोग अपने वीडियो को आगे कंटिन्यू करते हैं। सबसे पहले हम आपको दिखाते चले कि इसके पहले के क्लास में हम लोगों ने कहाँ तक पढ़ा था। तो लास्ट क्लास में हम लोगों ने यहाँ तक पढ़ा था। लास्ट क्लास में हमारा जो लास्ट क्वेश्चन था वो ये था, ये था हमारा लास्ट क्वेश्चन स्नेहा सेड, ठीक है। तो इसके पहले के क्लास में हमने आपको narration पार्ट वन में पर्सन को चेंज करना सिखाया था। narration पार्ट वन में हमने आपको पर्सन को चेंज करना सिखाया था, ठीक है। और फिर उसके बाद हमने आपको बताया था कि क्या-क्या चीज़ें हैं जो पहले से आपकी ठीक होनी चाहिए, और इसको हमने narration पार्ट टू में भी रिपीट किया था, narration पार्ट टू में और पार्ट वन में। तो पार्ट वन में हमने आपको बताया था कि narration को सीखने के लिए आपको प्रोनाउन का टेबल अच्छे तरीके से यूज़ करना आना चाहिए, ठीक है। फिर उसके बाद हमने आपको बताया था कि आपको टेंस का स्ट्रक्चर भी अच्छी तरीके से याद होना चाहिए। ये दोनों ही बातें आपकी अच्छी होनी चाहिए, ठीक है। और उसके बाद फिर हमने आपको बताया था कि इन्वर्टेड कॉमा के बदले हम लोग क्या यूज़ करते हैं, तो इन्वर्टेड कॉमा के बदले हम लोग सामान्य तौर पे, सामान्य तौर पे हम लोग दैट का प्रयोग करते हैं, न कि हमेशा, ठीक है। आगे चल के हम लोग देखेंगे कि सभी चीज़ें चेंज करेंगे। और उसके बाद हमने आपको बताया था narration पार्ट वन में ही कि और क्या-क्या चीज़ें चेंज करती है, तो रिपोर्टिंग वर्ब चेंज करता है। फिर से हम आपको रिपीट करते चलें क्या क्या चेंज करता है, रिपोर्टिंग वर्ब चेंज करता है, फिर डबल इन्वर्टेड कॉमा चेंज करता है, ठीक है। डबल इन्वर्टेड कॉमा के बदले हम लोग क्या यूज़ करते हैं, दैट का यूज़ करते हैं, ठीक है। फिर आरएस में जो रिपोर्टेड स्पीच होता है, जो डबल इन्वर्टेड कॉमा के अंदर जो सेंटेंस होता है उसको हम लोग कहते हैं रिपोर्टेड स्पीच। उसमें जो फर्स्ट पर्सन और सेकंड पर्सन होता है, ये दोनों पर्सन चेंज करते हैं डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में, ठीक है। थर्ड पर्सन में कहीं कोई चेंज नहीं होता। उसके आगे जब हम लोग बढ़ते हैं कि रिपोर्टिंग वर्ब यदि पास्ट में हो तो रिपोर्टेड स्पीच का टेंस चेंज करता है और कुछ अदर वर्ड्स भी चेंज करते हैं, ठीक है। ये पांच चीज़ें हैं जो चेंज करती है। वंस अगेन फिर से हम आपको रिपीट करते चलें, रिपोर्टिंग वर्ब किसी भी डायरेक्ट स्पीच का, डायरेक्ट narration का, डायरेक्ट स्टेटमेंट का रिपोर्टिंग वर्ब यदि प्रेजेंट में हो या फ्यूचर में हो, प्रेजेंट में हो या फ्यूचर में हो, तो रिपोर्टेड स्पीच का टेंस चेंज नहीं करता है, ठीक है। बात समझ में आई। किंतु यदि रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट में हो, रिपोर्टिंग वर्ब कहाँ पे हो, पास्ट में हो, तो रिपोर्टेड स्पीच का टेंस चेंज करेगा, अदर वर्ड भी चेंज करेंगे। जैसे दिस को हम लोग दैट में कन्वर्ट करते हैं, टुडे को दैट डे में, टू नाइट को दैट नाइट, वगैरह वगैरह। बात समझ में आ रही है। चलिए तो अब इनके आगे हम लोग यहाँ से आगे बढ़ते हैं और इस क्वेश्चन को हम लोगों ने लास्ट में, लास्ट क्लास के लास्ट में हम लोगों ने बनाया था, ठीक है। अब यहाँ से आगे चलते हैं और कुछ और क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करेंगे और कई नई चीज़ों को हम लोग सीखेंगे। जैसे ये देखिए यहाँ पे ये क्वेश्चन आपको हाईलाइटेड दिखाई दे रहा है, येलो कलर में अलग से इसको हाईलाइट किया हुआ आपको दिखाई दे रहा है। अब इस क्वेश्चन में देखिए, इस क्वेश्चन में क्या करना है। तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के पहले वन सेकेंड फिर से हम आपको रिपीट कर दें कि हमने आपको narration पार्ट टू में पढ़ाया था। narration के सेकंड लेक्चर में हमने आपको बताया था कि यदि किसी रिपोर्टिंग वर्ब का अपना ऑब्जेक्ट गिवन नहीं हो, यदि किसी भी रिपोर्टिंग वर्ब का अपना ऑब्जेक्ट गिवन नहीं हो, तो उसका डायरेक्ट से इनडायरेक्ट बनाने के दौरान आपको सबसे पहले जाना चाहिए रिपोर्टेड स्पीच में। फिर से यदि किसी भी रिपोर्टिंग वर्ब का अपना ऑब्जेक्ट गिवन नहीं हो तो सबसे पहले आपको जाना चाहिए रिपोर्टेड स्पीच में, that is double inverted comma के अंदर, और उसमें देखिए यदि सेकंड पर्सन प्रेजेंट है या नहीं है। यदि सेकंड पर्सन प्रेजेंट नहीं है तो रिपोर्टिंग वर्ब जैसे लिखा हुआ है डायरेक्ट में, इनडायरेक्ट में वैसे ही हम लोग उसको रिपीट करेंगे। रिपोर्टिंग वर्ब में वहाँ पे कोई चेंज नहीं होगा, ठीक है। लेकिन यदि रिपोर्टिंग वर्ब का अपना ऑब्जेक्ट नहीं हो, डबल इन्वर्टेड कॉमा के अंदर सेकंड पर्सन प्रेजेंट हो, तो आपको कोई ना कोई ऑब्जेक्ट मानना पड़ता है, और जो भी ऑब्जेक्ट आप मानते हैं उसी के अकॉर्डिंग आपका रिपोर्टेड स्पीच का सेकंड पर्सन चेंज करता है, ठीक है। अब रिपोर्टिंग वर्ब का क्या होगा इस कंडीशन में? रिपोर्टिंग वर्ब के साथ दो तरीके से हम लोग बिहेव करते हैं। रिपोर्टिंग वर्ब को दो तरीके से हम लोग चेंज करते हैं। पहला क्राइटेरिया कि जो भी ऑब्जेक्ट हमने रिपोर्टिंग वर्ब का माना, रिपोर्टिंग वर्ब का जो भी ऑब्जेक्ट हमने अज्यूम किया, माना, उसको यदि लिखेंगे तो रिपोर्टिंग वर्ब से को हम लोग टेल में कन्वर्ट करेंगे, और यदि उसको हम नहीं लिखेंगे, उसको हिडन ही छोड़ देंगे, ठीक है, तो रिपोर्टिंग वर्ब से को से में ही रखा जाएगा। अब से कहने का मतलब से के जो पांचों फॉर्म है, से एक वर्ब है और इस वर्ब के कितने फॉर्म होते हैं? प्रत्येक मेन वर्ब के पांच फॉर्म होते हैं, ठीक है। तो वर्ब के पांच फॉर्म होते हैं, इसके भी पांच फॉर्म होते हैं, तो से हो, सेड हो, सेड हो, सेइंग हो, सेज हो, पांचों में से कोई भी हो, जिस फॉर्म में रहेगा उसी फॉर्म में उसको हम लोग इनडायरेक्ट में लिखेंगे। क्लियर? ये बात समझ में आ रही है। अब चलिए इसके आगे यहाँ पे आते हैं। यहाँ पे आपको विशेष रूप से ध्यान देने की ज़रूरत है और हम तो आपसे चाहेंगे कि आप एक बार इसको खुद से सॉल्व करने का प्रयास करें। तो हम थोड़ा सा आपको यहाँ पे टाइम स्पेस देते हैं, वीडियो को आप पॉज कर लें, पॉज करके इसको थोड़ी देर के लिए इस क्वेश्चन को खुद से एक बार सॉल्व करने का प्रयास करें। उसके बाद फिर हम आपको सिखाते हैं कि इसमें क्या आपको ध्यान रखने की ज़रूरत होती है, इस टाइप के क्वेश्चन को सॉल्व करते समय क्या आपको नया चेंज देखने को मिलेगा जो हम लोगों ने narration पार्ट टू तक में नहीं पढ़ा है, ठीक है। चलिए तो आज के क्लास की शुरुआत यहीं से करेंगे। वीडियो को पॉज करें और थोड़ा सा आप एक बार खुद से अटेम्प्ट लगाने का प्रयास करें। तो अब आइए, अब हम लोग इसको सॉल्व करना शुरू करते हैं। और जैसा कि हमने आपको पिछले क्लास में बताया था कि एसएससी में जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं narration के, और आप में से मैक्सिमम बच्चे जानते भी हैं कि अपने एग्जाम में जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो ऑब्जेक्टिव पैटर्न का होता है। narration के क्वेश्चन को डायरेक्ट से इनडायरेक्ट या इनडायरेक्ट से डायरेक्ट का जो क्वेश्चन पूछा जाता है तो अपने एसएससी में टीयर वन हो या टीयर टू हो, आपको इस प्रकार के क्वेश्चन को सॉल्व करते समय हमने आपको narration के सेकंड लेक्चर में बताया था किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। तो सबसे पहले आपको रिपोर्टिंग वर्ब को चेक करना चाहिए, फिर उसके बाद क्या चेक करना चाहिए, तो रिपोर्टेड स्पीच यानी डबल इन्वर्टेड कॉमा के अंदर जो सेंटेंस होता है उसके टेंस को चेक करें और उसके पर्सन को चेक करें। मैक्सिमम केसेस में इतने से ही आपके आंसर आ जाते हैं और मैक्सिमम केसेस में तो आप देखें केवल टेंस से ही आंसर आ जाते हैं, ठीक है। और यदि इन तीनों ही कंडीशन को फॉलो करने के बाद भी यदि आपके आंसर नहीं आते हैं, then go to the specific word, तो उस वर्ड पे आप ध्यान दीजिए जो चेंज करता है। जैसे दिस को हम लोग दैट में चेंज करते हैं, बात समझ में आ रही है, हियर को देयर में चेंज करते हैं। तो अब आप इन बातों पे ध्यान देंगे, ठीक है। चलिए अब इस क्वेश्चन को हम लोग यहाँ पे सॉल्व करना शुरू करते हैं। आइए सबसे पहले यहाँ पे देखें हम लोग को क्या क्या ध्यान देना है। सबसे पहले ये क्या है, तो ये हमारा रिपोर्टिंग वर्ब, ये क्या है, तो ये हमारा रिपोर्टिंग वर्ब, ठीक है। पेन का कलर हम थोड़ा सा यहाँ पे चेंज करते चलें। सबसे पहले हमने आपको क्या बता रखा है, सबसे पहले हमारा काम होता है रिपोर्टिंग वर्ब को ढूंढना, फिर इसके बाद इसके सब्जेक्ट को ढूंढना, फिर उसके बाद उसके ऑब्जेक्ट को ढूंढना। अब देखिए रिपोर्टिंग वर्ब सेड का अपना ऑब्जेक्ट नहीं है, सेड कहाँ है, ये वर्ब का सेकंड फॉर्म है, अर्थात ये चला गया पास्ट में, ठीक है। अब आप चलते हैं, अब हम लोग चलते हैं कहाँ पे, डबल इन्वर्टेड कॉमा के अंदर, और देखिए इसमें कहीं कोई सेकंड पर्सन है क्या, नहीं है। सेकंड पर्सन नहीं है तो रिपोर्टिंग वर्ब से को हम लोग से में ही रखेंगे, इसको टेल में कन्वर्ट नहीं करेंगे, ठीक है। अब आप आ जाइए जरा सा चेक करें हम लोग ऑप्शन को। यहाँ देखिए ऑप्शन नंबर ए में सेड लिखा हुआ है, ये देखिए आस्क है, ये गलत हो गया, ये सेड है, ये ठीक है, ये टोल्ड है, ये गलत हो गया, ठीक है। दैट इज़ कि हमारा ऑप्शन नंबर बी और डी कैंसिल हो गया, चार में से दो ऑप्शन कैंसिल हो गए। अब बचा हमारे पास option number A and option number C, ठीक है। दोनों में देखिए यहाँ पे दैट लगा हुआ है, ठीक है, ये भी अच्छी बात है। अब देखिए ये जो वी है ये है प्लूरल, वी कैसा होता है, प्लूरल होता है। अब ये रानी है तो इसके बारे में हमने आपको पिछले क्लास में बताया था, क्या बताया था भाई, कि यदि यहाँ पे आपको कोई भी नाउन गिवन हो, रिपोर्टिंग वर्ब का सब्जेक्ट या ऑब्जेक्ट कोई भी नाउन दिया हुआ हो, तो यदि वो मेल रहेगा तो उसके लिए हम लोग यूज़ करेंगे ही या ही फैमिली, और यदि फीमेल रहेगा तो यूज़ करेंगे सी या सी फैमिली। दैट इज़ कहने का मतलब यह है कि यदि सेड के बाद लिखा हुआ रहेगा और वो मेल होगा तो उसके लिए हम लोग यूज़ करेंगे हिम, और रिपोर्टिंग वर्ब के पहले यदि लिखा हुआ रहेगा वो मेल होगा तो उसके लिए यूज़ करेंगे ही, और सिमिलरली यदि फीमेल हो रिपोर्टिंग वर्ब के पहले तो उसके लिए हम लोग इसको यहाँ पे अज्यूम करेंगे सी, और रिपोर्टिंग वर्ब के बाद हो तो हर, ठीक है। अब ये देखिए ये सी ये कैसा है, सिंगुलर है, और ये कैसा है, प्लूरल है, ठीक है। तो हम लोगों ने क्या पढ़ा था कि रिपोर्टिंग वर्ब, सॉरी हम लोगों ने पढ़ा था कि रिपोर्टेड स्पीच का जो फर्स्ट पर्सन होता है, रिपोर्टेड स्पीच का जो फर्स्ट पर्सन होता है वो किसके अकॉर्डिंग चेंज करता है, रिपोर्टिंग वर्ब के सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग। अब सब्जेक्ट है सिंगुलर, सब्जेक्ट है सिंगुलर और ये है प्लूरल, तो अब क्या होगा भाई, अब जरा ध्यान से देखिए, हमने आपको पिछले क्लास में क्या बताया था, प्रोनाउन का टेबल हमने आपको यूज़ करना सिखाया था, और हमने आपको बताया था कि दरअसल रिपोर्टेड स्पीच का जो फर्स्ट पर्सन और सेकंड पर्सन है वो रिपोर्टिंग वर्ब के सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट के अकॉर्डिंग चेंज नहीं करता, बल्कि इसी को हम लोग उस केस में उस कॉलम में चेंज करते हैं और चेंज करके ले जाते हैं जिस केस या कॉलम में रिपोर्टेड स्पीच का पर्सन होता है, फर्स्ट पर्सन या सेकंड पर्सन, ठीक है। तो ये देखिए ये वी क्या है, अब इसके लिए थोड़ा सा हम आपको लेकर चलते हैं बोर्ड पे, ठीक है। हम आपको यहाँ पे लिख के दिखाते हैं। ये देखिए वी, वी के बाद क्या होता है आर, फिर क्या होता है आर्स, और फिर क्या होता है अस, यही होता है। अब जरा सी लिख लें हम लोग, सी, हर, हर्स और हर, यही होता है। अब अभी रिपोर्टिंग वर्ब के पहले हमारे पास क्या है, रानी, रानी अर्थात सी है, ठीक है। और फिर हमको किस में चेंज करना है, इसको वी से चेंज करना है। तो सी का वी या वी का सी नहीं होगा, ठीक है। अब जरा ध्यान दीजिए यहाँ पे, ये दे, देयर, ये देयर्स और ये होता है देम। चूंकि ये वी कैसा है, ये है प्लूरल, और सी कैसा होता है, ये होता है सिंगुलर। ये कैसा होता है, तो ये होता है सिंगुलर, ठीक है, इसमें कहीं कोई डाउट नहीं है। तो इस टाइप से यदि थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर को चेंज करके ले जाना हो वी में, या वी को सी के अकॉर्डिंग ही के अकॉर्डिंग चेंज करना हो, तो ऐसे केस में हम लोग क्या करते हैं कि थर्ड पर्सन का प्लूरल फॉर्म यूज करते हैं। तो थर्ड पर्सन में तीन ही प्रोनाउन हम लोगों को देखने को मिलते हैं, ही, सी और इट, ठीक है। तो थर्ड पर्सन में यदि सिंगुलर का प्लूरल बनाना हो तो चाहे वो लिविंग हो या नॉन लिविंग हो, ठीक है, मेल हो या फीमेल हो, सबका एक ही प्लूरल होता है। क्या होता है, दे होता है, ठीक है। बात समझ में आई। तो ऐसे केस में हम लोग यूज करते हैं इसका दे। इसकी जगह हम लोग वी की जगह क्या यूज करेंगे, दे का यूज करेंगे। यहाँ पे फिर से देखिए क्वेश्चन में देखेंगे तो थोड़ा ज़्यादा समझ में आएगा। यहाँ पे हमने बताया था कि यहाँ पे हम लोग इसके जगह क्या यूज करेंगे, मानेंगे सी, ठीक है। अब ये वी, तो ये क्या है, ये सिंगुलर है, थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर है, और ये फर्स्ट पर्सन प्लूरल नंबर है। तो सबसे पहले इसको आप प्लूरल में कन्वर्ट कर लिए, तो सी का प्लूरल क्या बन जाएगा, दे बन जाएगा, ठीक है। अब ये देखिए ये है कॉलम नंबर वन में सब्जेक्टिव केस में, और ये भी है कॉलम नंबर वन सब्जेक्टिव केस में, दोनों का कॉलम क्या है, सेम है, जैसा कि अभी आप यहाँ पे देख पा रहे हैं। देखिए ये दे और ये वी, अब दोनों का कॉलम क्या हो गया, सेम हो गया, सेम हो गया। तो सिंपली क्या करेंगे, दोनों को एक दूसरे से इंटरचेंज कर देंगे। तो वी की जगह हम लोग क्या लिखेंगे, इस वी की जगह हम लोग इनडायरेक्ट में क्या लिखेंगे, इस वी की जगह हम लोग इनडायरेक्ट में लिखेंगे दे। क्या लिखेंगे, तो यहाँ पे हम लोग लिखेंगे दे। बात समझ में आ गई। चलिए तो अब हमें चाहिए इनडायरेक्ट में दे, और दे के बाद ये क्या है, ये है पास्ट। तो ये इस एम आर को हम लोग किसमें कन्वर्ट करते हैं, वॉज वर में। तो दे के साथ क्या लगाएंगे, वर लगाएंगे। अब चलिए सिंपली हम लोग ढूंढ लें, दो ऑप्शन हमारे एक्सक्लूड हो गए थे, दो ऑप्शन गलत हो गए थे, पहले बी और डी बाहर हो गया था, ठीक है। अब हमें क्या ढूंढना है, तो हमें ढूंढना है दे, और दे के साथ क्या वर चाहिए हमें। यहाँ देखिए दे वर दिखाई दे रहा है, ऑप्शन नंबर सी में देखिए यहाँ दे वर है क्या, नहीं है, नहीं है, तो ये भी कैंसिल हो गया, आंसर सीधा हो गया ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। तो इस क्वेश्चन में हम लोगों ने जो सीखा और इसके पहले narration के लेक्चर नंबर वन और लेक्चर नंबर टू में जो कॉन्सेप्ट हम लोगों ने सीखा था आप देख पा रहे हैं कि उनका यूज़ करके किस तरीके से कितनी आसानी से हम लोग ऐसे बड़े-बड़े क्वेश्चन का आंसर कर पा रहे हैं। और वो भी इस टेक्निक का यूज़ करके आप में से यदि ऐसा कोई भी बच्चा जिसके इंग्लिश बहुत ज़्यादा वीक हो तो ऐसे बच्चे प्लीज़ इसको ज़रा नोटिस कीजिएगा। हम आपको सेंटेंस का मीनिंग यहाँ पे नहीं सिखा रहे हैं और सेंटेंस का मीनिंग देखे बिना, सेंटेंस का मीनिंग जाने बिना आप करेक्ट आंसर कर पा रहे हैं या नहीं। इस टेक्निक को यूज कीजिए, आप सेंटेंस का मीनिंग जाने बिना एकदम बिल्कुल आसान तरीके से हर क्वेश्चन का आंसर कर पाएंगे। ठीक है, बात समझ में आ रही है? तो जरा सा इसको आजमा कर देखिए, तब आपको पता लगेगा कि हम जो बता रहे हैं शायद वो सही है या नहीं है। ठीक है, चलिए यहाँ से आगे चलते हैं, कुछ और क्वेश्चन की तरफ हम लोग चलते हैं। अब यहाँ पे ये, ये जो सामने हम लोगों को क्वेश्चन दिखाई दे रहा है, तो सबसे पहले हमारा काम क्या होता है, रिपोर्टिंग वर्ब। ये हमारा रिपोर्टिंग वर्ब, ये हमारा सब्जेक्ट और ये हमारा ऑब्जेक्ट, द कार मैकेनिक, ये पूरा हो गया ऑब्जेक्ट। अब ये देखिए इसमें डबल इन्वर्टेड कॉमा नहीं है, बल्कि यहाँ क्या दिखाई दे रहा है आपको, दैट दिखाई दे रहा है। तो यदि डबल इन्वर्टेड कॉमा में सेंटेंस गिवन होता तो हम लोग मानते हैं उसको डायरेक्ट है, डबल इन्वर्टेड कॉमा में सेंटेंस गिवन नहीं है, यहाँ पे कंजक्शन का यूज कर लिया गया तो हम लोग इसको मानेंगे इनडायरेक्ट। ठीक है, अब इस इनडायरेक्ट को हम लोग किसमें कन्वर्ट करेंगे, डायरेक्ट में कन्वर्ट करेंगे। ठीक है, तो अब हमें क्या ध्यान देना होगा, यहाँ पे देखिए ये सब्जेक्ट है, ये ऑब्जेक्ट है, ये टोल्ड है, तो यहाँ तो चाहिए सेड, तो देखिए ये सब में सेड लिखा हुआ है, ये आस्क आ गया तो ये गलत हो गया। ये देखिए the car mechanic, car mechanic को ही पहले कर दिया तो ये भी गलत हो गया। तो ऑप्शन नंबर सी और ऑप्शन नंबर डी ये दोनों रॉन्ग हो गए। ठीक है, said to the car mechanic, यहाँ तक का पार्ट दोनों में सेम है। इसके आगे देखिए अब आपको क्या ध्यान देना चाहिए, ये देखिए थोड़ा सा बोर्ड को हम यहाँ पे पहले क्लीन कर लें ताकि आपको समझने में कोई असुविधा ना हो। अब देखिए यहाँ पे हम लोगों को क्या ध्यान देना चाहिए, ये दैट के बाद देखिए ये क्या लिखा हुआ है, हर। अब ये हर किसके अकॉर्डिंग चेंज किया होगा, इसके अकॉर्डिंग। ठीक है, मतलब कि यहाँ पे कोई ना कोई फर्स्ट पर्सन लिखा हुआ होगा, क्योंकि जब ये फर्स्ट पर्सन था तभी ये सी के अकॉर्डिंग हर हुआ है। ठीक है, बात समझ में आ रही है। यदि फर्स्ट पर्सन नहीं होता, मान लीजिए यहाँ पे सेकंड पर्सन होता तो कार मैकेनिक के अकॉर्डिंग चेंज करता, और कार मैकेनिक का जेंडर यहाँ पे स्पेसिफाइड नहीं है। तो हम लोगों ने प्रोनाउन में पढ़ा था कि यदि किसी भी नाउन का या किसी व्यक्ति का जेंडर स्पेसिफाइड नहीं हो और उसके लिए हम लोगों को प्रोनाउन यूज़ करना हो तो सिंगुलर नंबर में उसके लिए लिविंग के केस में हम लोग उसके लिए क्या यूज़ करते हैं, उसके लिए यूज़ करते हैं ही फैमिली, अर्थात ही, हिज, हिज, हिम। ठीक है, क्लियर। चलिए तो अब यहाँ से आगे बढ़ते हैं और अब हमें क्या चाहिए, तो हमें यहाँ पे चाहिए माई। क्या चाहिए हमें, हमें यहाँ पे चाहिए माई, माई कार। ठीक है, और यहाँ पे इज चाहिए था, इज का वॉज हो गया। ठीक है, यही दो बात चाहिए। तो माई कार इज, अब देखिए हमारे पास दो ऑप्शन बचा था, ऑप्शन नंबर ए और ऑप्शन नंबर बी, दोनों ही ऑप्शन में चले। यहाँ देखिए हर कार हैज लिखा हुआ है, यहाँ देखिए माई कार इज लिखा हुआ है, तो करेक्ट आंसर क्या बन गया, option number B, option number A cancel हो गया। ठीक है, देख पा रहे हैं आप कैसे आसान तरीके से हम लोग क्वेश्चन का मज़ा ले रहे हैं। तो ये भी थोड़ा सा, अ, इनडायरेक्ट का ही क्वेश्चन है और थोड़ा छोटा सा ये क्वेश्चन है। आइए फिर भी देखें ये क्या है, इनडायरेक्ट है। ये क्या है, तो इसके जगह क्या होना चाहिए, तो सेड होना चाहिए। अब देख लीजिए जरा सेड है क्या। यहाँ देखिए चारों ऑप्शन में लिखा हुआ है said, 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 ठीक है। चलिए आगे बढ़े। अब इसके बाद देखिए ये हिज मदर का यहाँ पे यूज नहीं किया गया है, ठीक है। अब यहाँ पे हम लोग थोड़ा सा अलग से पढ़ना शुरू करेंगे। अलग से हम लोगों को इसमें क्या पढ़ना है भाई, तो इसका कॉन्सेप्ट हम लोगों को थोड़ा सा परेशान करता है यदि हम लोग इसको नहीं जानते हैं तो। तो सबसे पहले आइए इसको हम लोग यहाँ पे थोड़ा सा सीख समझ लें कि इनका कॉन्सेप्ट क्या है और कैसे इसका यूज़ हम लोग करेंगे अपने एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। चलिए तो सबसे पहले अब इसको सीखने के लिए हम आपको लेकर चलते हैं यहाँ सामने। जैसे एक एग्जाम्पल लेते हैं हम, he, he said, he said Mohan, Mohan you are, you are my friend, you are my friend. ध्यान दीजिए यहाँ पे सबसे पहले जब डायरेक्ट को इनडायरेक्ट में हम लोग कन्वर्ट करते हैं तो किन किन बातों का हम लोग ध्यान रखते हैं, तो हमने ये सारी बातें आपको पहले से बता रखी है। सबसे पहले हमारा काम होता है रिपोर्टिंग वर्ब को आइडेंटिफाई करना, फिर इसका सब्जेक्ट, फिर ऑब्जेक्ट। इस रिपोर्टिंग वर्ब का अपना ऑब्जेक्ट गिवन नहीं है, ठीक है, ये बात क्लियर है। अब यहाँ देखिए आर एस में चलते हैं हम लोग, डबल इन्वर्टेड कॉमा के अंदर चलते हैं। अब यहाँ पे जब हम लोग डबल इन्वर्टेड कॉमा के अंदर आते हैं तो ये है मेरा आर एस, ये है रिपोर्टेड स्पीच, इसमें ये है सेकंड पर्सन, ये है फर्स्ट पर्सन। इसमें जरा ध्यान दीजिए, इसको दो तरीके से लिखा जा सकता है। सेट के बाद जो लिखा हुआ है इसको दो तरीके से लिखा हुआ आपके एग्जाम में दिखाई पड़ सकता है। पहला, इसको फिर से हम एक बार लिख के दिखाने का प्रयास कर रहे हैं आपको दूसरे फॉर्मेट में। तो एक ऊपर फॉर्मेट लिखा हुआ है, दूसरा फॉर्मेट नीचे हम लिख रहे हैं you are my friend, you are my friend. फिर यहाँ पे कॉमा दिया हुआ रहेगा, ये देखिए मोहन, इस तरीके से आपको दिखाई पड़ेगा। तो इन दोनों में से किसी भी तरीके से दिखाई दे, अब पूरा क्वेश्चन ही हम आपको लिखकर समझा देते हैं। देखिए ये दो फॉर्मेट आपको मिल सकता है। इसमें आप जरा नोटिस कीजिए हम लोगों को अलग टाइप का क्या देखने को मिल रहा है। तो अलग टाइप का हम लोगों को देखने को मिल रहा है यहाँ पे कि ये जो मोहन लिखा हुआ है, ये जो नाउन लिखा गया है, ये नाउन अलग दिख रहा है, ये नाउन कॉमा से सेपरेटेड है। बात समझ में आ रही है? ये प्रॉपर नाउन हो सकता है, ये कॉमन नाउन हो सकता है। तो यदि कोई भी नाउन, नाउन की जगह प्रोनाउन भी गिवन हो सकता है, ठीक है। और वो यदि सेंटेंस के, ये जो आर एस वाला सेंटेंस होता है, डबल इन्वर्टेड कॉमा के अंदर जो सेंटेंस लिखा गया होता है, उसमें यदि उस नाउन या प्रोनाउन को कॉमा से सेपरेट करके बिगिनिंग में या एंडिंग में रखा जाए, ठीक है, तो वो जो नाउन या प्रोनाउन लिखा जाएगा वो इस रिपोर्टिंग वर्ब का ऑब्जेक्ट होता है।
वो ये जो आपको फिलहाल यहाँ पे मोहन दिखाई दे रहा है, मोहन की जगह कोई भी दूसरा नाउन हो सकता है, प्रॉपर नाउन हो सकता है, कॉमन नाउन हो सकता है, प्रोनाउन भी हो सकता है, ठीक है। तो ये जो नाउन या प्रोनाउन आपको दिखाई दे रहा है, ये जो कॉमा से सेपरेटेड है, बिगिनिंग में है या एंडिंग में है, ये इन दोनों ही पोजीशन पे रह सकता है। दोनों में से किसी एक फॉर्मेट को आपको क्वेश्चन में दिखाई पड़ेगा, ठीक है। या आपके क्वेश्चन में दोनों में से कोई एक ही फॉर्मेट दिखाई देगा। ऐसा नहीं कि Mohan you are my friend, फिर कॉमा देके मोहन, दोनों प्लेस पे एक ही साथ आपको दिखाई नहीं पड़ेगा, ठीक है। तो ये जो नाउन होता है ये इस रिपोर्टिंग वर्ब का, इस रिपोर्टिंग वर्ब का ऑब्जेक्ट बन जाता है। ये ऑब्जेक्ट होता है इनडायरेक्ट में। हम जब इसको कन्वर्ट करते हैं तो इसको हम अलग करके लिखते हैं। जैसे हम इसको कैसे लिखेंगे, तो हम इसको लिखेंगे इनडायरेक्ट में he told Mohan, he told Mohan. देखिए ही टोल्ड मोहन। अब यहाँ क्या लगाएंगे, यहाँ लगाएंगे दैट, ठीक है। अब यू का क्या हो जाएगा, यू का हो जाएगा he, he is, sorry he was, he was, he was. अब माई का क्या हो जाएगा, फिर हो जाएगा he, he was his friend, he was his friend. ये बात समझ में आ रही है, ये बात समझ में आ रही है, ठीक है। अब यहाँ से आगे बढ़ते हैं हम लोग। इस तरीके से हम लोग इसका डायरेक्ट से इनडायरेक्ट बनाते हैं। ये दोनों ही ऊपर वाले जो सेंटेंस हैं, ऊपर में ये जो दोनों सेंटेंस आपको दिखाई दे रहे हैं, दोनों ही डायरेक्ट के हैं। और ये क्या है, तो ये सेंटेंस इनडायरेक्ट का है। ऊपर वाले दोनों में से कोई भी पैटर्न में आपको क्वेश्चन गिवन दिखाई पड़े तो उसका इनडायरेक्ट हम लोग इस तरीके से बनाते हैं। और यदि इनडायरेक्ट में इस तरीके से गिवन हो तो उसका डायरेक्ट हम लोग इन दोनों में से किसी भी एक तरीके से बना सकते हैं। बोथ आर करेक्ट, आपका कोई भी नंबर इसमें कटने वाला नहीं है, ठीक है। चलिए, तो अब इस कॉन्सेप्ट को सीखने के बाद आइए हम लोग चलते हैं यहाँ पे इस क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करना शुरू करते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले आइए हम लोग यहाँ पे क्वेश्चन को सॉल्व करना शुरू करें। क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए, हाँ यही क्वेश्चन हम लोग सॉल्व कर रहे थे। चलिए तो अब इसको देखते हैं हम लोग कैसे इसको सॉल्व करेंगे। सबसे पहले यहाँ देखिए क्या दिया हुआ है, दैट, सॉरी क्या दिया हुआ है यहाँ पे, दैट। दैट मतलब ये हो गया इनडायरेक्ट, ठीक है। अब ये देखिए यहाँ पे सारे में सेड लिखा हुआ है, सेड लिखा हुआ है, ठीक है। अब यहाँ पे जरा आप ध्यान दीजिए, मदर कहाँ पे दिखाई दे रहा है, ठीक है। अब ये टाइम मदर नहीं है, ये टाइम मदर सब गलत लिखा हुआ है, टाइम मदर नहीं होगा, हिज मदर हो सकता है, माई मदर हो सकता है, टाइम मदर नहीं हो सकता, ठीक है। ये प्रिंटिंग एरर है, तो आप इसको ठीक कर लेंगे, ठीक है। चलिए इसके आगे हम चले, हिज मदर को हम लोग छोड़ देते हैं, हिज मदर वाले पार्ट को छोड़ के रिमेनिंग पार्ट का हम लोग डायरेक्ट से इनडायरेक्ट पे काम करना शुरू करते हैं। ये देखिए ये क्या लिखा हुआ है, ही।
ही लिखा हुआ है, दैट इज ये यहाँ पे फर्स्ट पर्सन होगा जो चेंज किया होगा इसके अकॉर्डिंग, तो यहाँ पे आई लिखा हुआ होगा डायरेक्ट में, ठीक है। तो यहाँ पे हमें आई चाहिए। अब ये देखिए ये क्या ल-, ल-, लिखा हुआ है, ये लिखा हुआ है वॉज, अर्थात यहाँ पे लिखा हुआ होगा एम। क्या लिखा होगा? M. I am starting in two days time, ठीक है, ऐसा हमें चाहिए। अब आ जाइए हम लोग ढूंढना शुरू करें I am. देखिए यहाँ पे क्या मिला, I am. यहाँ पे I am है क्या? नहीं है, कैंसिल। I am है क्या? नहीं है, कैंसिल। I am है क्या? नहीं है, कैंसिल। अर्थात हमारा एक ही आंसर सही है, आंसर है हमारा ऑप्शन नंबर ए। क्या आंसर हुआ? आंसर हुआ ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। बात समझ में आई, क्लियर। नेक्स्ट यहाँ से आगे बढ़े। अब इसके अलावा आपको बाकी चीज़ों पे ध्यान देने की कहीं कोई ज़रूरत नहीं होती है, ठीक है। इसके अलावा बाकी कहीं पे कुछ भी ध्यान देने की ज़रूरत आपको नहीं होती है आपके SSC exam में जब आप अपीयर होके क्वेश्चन को सॉल्व कर रहे होंगे, ठीक है। नेक्स्ट अब आगे चलते हैं, अगले क्वेश्चन में चलते हैं। यहाँ पे देखिए हम लोगों को क्या देखने को मिल रहा है, माई आर हैज कम। देखिए फर्स्ट क्लास में ही हमने आपको बताया था कि रिपोर्टेड स्पीच जो होता है वो सेकंड में आ सकता है और बिगनिंग में भी आ सकता है। या दूसरे शब्दों में कहें तो हमने आपको बताया था कि जो रिपोर्टिंग वर्ब होता है, रिपोर्टिंग वर्ब वाला जो सेंटेंस होता है, ठीक है, वो रिपोर्टेड स्पीच के पहले लिखा हुआ हो सकता है, रिपोर्टेड स्पीच के बाद में लिखा हुआ हो सकता है, ठीक है। अब देखिए ध्यान से यहाँ पे ये क्या हो गया, तो ये हो गया हमारा आर एस रिपोर्टेड स्पीच। अब ये देखिए ये क्या है, इसका ये है मेन वर्ब, तो ये हमारा आर वी रिपोर्टिंग वर्ब, ठीक है। अब आप में से कुछ बच्चों को लगेगा सर ये तो इंटरोगेटिव टाइप का बात हो गया, यही हम लोग पढ़े थे एडवर्ब के इन्वर्जन में। एडवर्ब के इन्वर्जन का ये पार्ट है, क्या है इन्वर्जन का पार्ट, इसको जरा ध्यान से देखिए। आर एस के बाद यदि रिपोर्टिंग वर्ब वाला सेंटेंस, रिपोर्टिंग वर्ब को यदि या रिपोर्टिंग वर्ब वाले सेंटेंस को यदि आर एस के बाद लिखना हो, रिपोर्टेड स्पीच के बाद लिखना हो, ठीक है, तो ऐसे कंडीशन में हम लोग पहले रखते हैं वर्ब को। किसको रखते हैं, तो हम लोग रखते हैं वर्ब को। अब वर्ब यदि यहाँ पे हेल्पिंग वर्ब अवेलेबल होगा तो हेल्पिंग वर्ब रहेगा, हेल्पिंग वर्ब यदि अवेलेबल नहीं हो, केवल मेन वर्ब अवेलेबल हो तो मेन वर्ब को ही रखेंगे और इसके बाद हम लोग यहाँ पे रखते हैं सब्जेक्ट को। और इसके बावजूद सेंटेंस के लास्ट में यहाँ पे क्वेश्चन मार्क नहीं लगता है, बल्कि क्या लगाते हैं हम लोग, तो यहाँ पे हम लोग लगाते हैं फुल स्टॉप। क्या लगाते हैं, यहाँ पे हम लोग लगाते हैं फुल स्टॉप। बात समझ में आ रही है? इसी को तो कहते हैं इन्वर्जन। क्या कहते हैं, इसी को हम लोग कहते हैं इन्वर्जन। याद कीजिए एडवर्ब में जब इन्वर्जन हम आपको पढ़ा रहे थे तब हमने आपको बताया था कि ये है पार्शियल इन्वर्जन, ये क्या है, तो ये है पार्शियल इन्वर्जन। कंप्लीट इन्वर्जन क्या है, तो कंप्लीट इन्वर्जन ये होता है।
बात समझ में आई? ठीक है, कंप्लीट इन्वर्जन ये होता है, या कंप्लीट इन्वर्जन कई बार आपको ऐसा भी देखने को मिलेगा कि हेल्पिंग वर्ब होगा, उसके बाद मेन वर्ब होगा, उसके बाद सब्जेक्ट होगा, बट ये रेयर होता है, तो ये आमतौर पे आपको जल्दी दिखाई नहीं पड़ता है। आपको यही दोनों ज़्यादातर दिखाई पड़ते हैं। सबसे ज़्यादा आपको ये दिखाई पड़ता है इंटरोगेटिव सेंटेंस से लेके हर जगह, और उसके बाद नीचे वाला। ठीक है, तो इन्वर्जन अगर किसी को नहीं आता हो या यहाँ पे थॉट द किंग देखकर आपको या आप में से किसी को यदि कंफ्यूजन हो रहा हो, कुछ भी सस्पेंस डाउट क्रिएट हो, इसको सॉल्व करने के लिए हमने आपको इस कॉन्सेप्ट को यहाँ पे रिपीट कर दिया, बता दिया, एक्सप्लेन कर दिया। ठीक है, चलिए अब यहाँ से आगे चलते हैं। अब देखिए इस क्वेश्चन को हम लोग कैसे सॉल्व करेंगे। जब इसको डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में हम लोग ले जाएंगे तो द किंग आ जाएगा पहले, थॉट आ जाएगा उसके बाद, द किंग थॉट, देखिए सब में वही लिखा होगा, the king thought, the king thought, the king wondered. ठीक है, अब यहाँ पे इफ का यूज़ हम लोग नहीं करेंगे, ये इंटरोगेटिव में यूज़ करते हैं, ये सेंटेंस इंटरोगेटिव नहीं है, यहाँ पे क्वेश्चन मार्क लगा हुआ नहीं है। ठीक है, तो इफ का यूज़ नहीं करेंगे। अब यहाँ देखिए ये भी नहीं होगा क्योंकि थॉट द किंग कहाँ चला गया, लास्ट में चला गया, जबकि ये होना चाहिए था बिगिनिंग में, तो option number B cancel, option number D cancel, दो ऑप्शन बचे हमारे पास, option number A and option number C. ठीक है, अब दोनों को जरा चेक करें, the king thought that, that के बाद देखिए सबसे पहले ये माई, माई किसके अकॉर्डिंग चेंज करेगा, फर्स्ट पर्सन रिपोर्टिंग वर्ब के सब्जेक्ट किंग। अब किंग कैसा है, मेल है, सिंगुलर है, तो उसके लिए हम लोग क्या मानेंगे यहाँ पे, ही मानेंगे। ठीक है, क्या मानेंगे, ही मानेंगे। ठीक है, ही के अकॉर्डिंग यहाँ पे चेंज करेंगे तो माई को ले चले, सॉरी ही को ले चलेंगे हम लोग, माई वाले कॉलम में क्या मिलेगा, हिज, हमें क्या मिलेगा, हिज। तो यहाँ देखिए दैट के बाद हमें क्या चाहिए, हिज, यहाँ भी हिज लिखा हुआ है, यहाँ भी हिज लिखा हुआ है, हिज आर हैड कम, ये देखिए कम लिखा हुआ है, ये केम लिखा हुआ है। तो has, have, had, having, has, यानी हैव का कोई भी फैमिली हो, हैव वर्ब का पांचों में से कोई भी फॉर्म हो, उसके बाद क्या लिखते हैं हम लोग, तो उसके बाद लिखते हैं वर्ब का थर्ड फॉर्म, और उसके बाद यदि वर्ब का थर्ड फॉर्म लिखते हैं तो उसका टेंस क्या होता है, परफेक्ट होता है। पास्ट में रहेगा तो पास्ट परफेक्ट, प्रेजेंट में रहेगा तो प्रेजेंट परफेक्ट, फ्यूचर में रहेगा तो फ्यूचर परफेक्ट। ठीक है, और यदि उसी के बाद हम लोग बी, बिन या बिंग तीनों में से कोई भी फॉर्म यूज़ कर लें और उसके बाद वर्ब का थर्ड फॉर्म यूज़ करें तो वो चला जाता है पैसिव में, जो हमने आपको एक्टिव पैसिव में बता रखा है ऑलरेडी पहले से। ठीक है, तो हैड के बाद केम नहीं आता, इसलिए ये ऑप्शन नंबर सी क्या हो गया, कैंसिल हो गया। हमारा करेक्ट आंसर क्या बना, ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, नेक्स्ट अब यहाँ से आगे निकलते हैं। अब इस प्रकार के ढेर सारे क्वेश्चन आप बना सकते हैं, तो ये सारे क्वेश्चन उसी पैटर्न के हैं जिसको हम लोग आसानी से सॉल्व कर सकते हैं, बना सकते हैं। ये देखिए 2018 में पूछा गया आपके CHSL का एक क्वेश्चन है, आइए इसको हम लोग थोड़ा सा यहाँ पे सॉल्व करने का प्रयास करें। तो इसके लिए भी हमने आपको पहले से बता रखा है। देखिए ये सेड है, ये देखिए ऑब्जेक्ट है, तो सेड का क्या हो जाएगा, टोल्ड। देखिए यहाँ लिखा हुआ है said cancel, told told told, इन्हीं तीनों में से कोई एक होगा। यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, यू, यू के जगह देखिए यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, मी, तो ये ऑप्शन नंबर कैंसिल हो गया, option number A cancel, option number C cancel. अब आइए ये देखिए आई है, आई किसके अकॉर्डिंग चेंज कर, कर जाएगा, सी, और यहाँ हैव का क्या लिख देंगे, हैड, तो सी हैड हो जाएगा। अब चलिए दो ऑप्शन जो बचे थे उसमें हम सी हैड को चेक कर लें। यहाँ देखिए सी हैड है, है तो ये हमारा आंसर हो गया। यहाँ पे सी हैड है, नहीं है, नहीं है, तो ये कैंसिल हो गया। सीधी बात, आप सीधा पर्सन और वर्ब को पकड़िए, उतना ही काम कीजिए जितना हमने आपको लेक्चर के से-, अ, narration के सेकंड लेक्चर में बताया था। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे फिर से आपको कुछ नया सीखने की ज़रूरत है, इसीलिए इस क्वेश्चन को हमने इसको ऑलरेडी हाईलाइट कर रखा है, ठीक है। तो आइए यहाँ पे हम लोग इसको सीखना शुरू करते हैं। सबसे पहले देखिए ये सेड, सेड का क्या हो जाएगा, टोल्ड हो जाएगा। सेड का क्या हो जाएगा, टोल्ड हो जाएगा। देखिए किसी भी इनडायरेक्ट में यहाँ पे इस क्वेश्चन के किसी भी इनडायरेक्ट में सेड को टोल्ड में कन्वर्ट नहीं किया है, ठीक है। तो ऐसा भी कभी-कभी आपके SSC exam में देखने को मिलता है, ऐसा भी कभी-कभी आपके SSC exam में देखने को मिलता है। तो इनडायरेक्ट में यदि सेड को टोल्ड में चेंज नहीं किया है तो कम से कम सेट टू का सेट टू ही हम लोग लिखेंगे, ठीक है। तो चलिए जरा हम लोग चेक कर लें कहाँ कहाँ पे सही है, कहाँ पे गलत है। ये देखिए ये क्या मिला, से टू, तो ऑप्शन नंबर सी कैंसिल हो गया। यहाँ देखिए said to, said to, said to, तो हो गया। अब अजय दैट के बाद वाले पार्ट को हम लोग चेक करें। दैट के बाद में देखिए ये वी है, फर्स्ट पर्सन किसके अकॉर्डिंग चेंज करेगा, आई के अकॉर्डिंग चेंज करेगा। फर्स्ट पर्सन किसके अकॉर्डिंग, आई के अकॉर्डिंग चेंज करेगा, ठीक है। अब ये हैव का क्या हो जाएगा, हैड हो जाएगा। अब यहाँ पे देखिए ये आई है फर्स्ट पर्सन में और ये वी भी है फर्स्ट पर्सन में, ठीक है। तो आई को कभी सिंगुलर मानते हैं, कभी प्लूरल मानते हैं। ऐसे केस में जब यहाँ पे प्लूरल हो और यहाँ पे सिंगुलर हो, ठीक है, तो इसको हम लोग किसमें कन्वर्ट कर रहे थे, अभी थर्ड पर्सन वाला एक रानी वाला एग्जाम्पल हम लोग थोड़ी देर पहले आज के क्लास का पहला क्वेश्चन हम लोग वही डील कर रहे थे, ठीक है, रानी वाला, ठीक है। यदि आप में से किसी को डाउट हो, भूल गए हो, तो वीडियो को फिर से शुरू से प्ले करके देख लीजिएगा जहाँ से रानी वाला हमने डील किया है, ठीक है। तो हमने क्या बताया था कि इसको थर्ड पर्सन में था तो थर्ड पर्सन प्लूरल नंबर में पहले कन्वर्ट कर लेते हैं। तो आई को सबसे पहले हम लोग किस में कन्वर्ट कर लेंगे, यहाँ पे हम लोग इसको कन्वर्ट कर लेंगे वी में, ठीक है, क्योंकि ये प्लूरल है तो सबसे पहले इसको प्लूरल बना लीजिए। तो ये प्लूरल बन गया वी, ठीक है। अब जैसे ही ये वी प्लूरल बन गया तो ये भी सब्जेक्टिव केस में, ये भी सब्जेक्टिव केस में, सिंपली क्या करेंगे, एक दूसरे से इंटरचेंज कर लेंगे। इंटरचेंज करेंगे तो भी ये सेम ही रहेगा, अर्थात कि इनडायरेक्ट में हमारा आंसर क्या बनेगा, वी हैड। क्या बनेगा आंसर, वी हैड। तो हमारे पास तीन ऑप्शन बचे हैं, option number A, B and D. यहाँ देखिए वी हैड, वी हैड और ये वी हैड, ठीक है, मतलब यहाँ से ये क्लियर नहीं हुआ। अब देखिए हमने आपको बताया था कि कम को किस में कन्वर्ट करते हैं, तो कम को गो में कन्वर्ट करते हैं, ठीक है। चलिए सॉरी, ये ऑप्शन नंबर बी कैंसिल है, ये हैव का हैव ही लिखा है, वी हैड चाहिए था। ये सी तो पहले ही कैंसिल था, तो बी और सी दोनों कैंसिल हो गए। अब हमारे पास दो ऑप्शन बचे हैं, ए और डी। अब देखिए दोनों में वी हैड लिखा हुआ है, वी हैड लिखा हुआ है, तो इस आधार पे ये दोनों सेम है। यहाँ पे देखिए कमिंग स्टॉर्म, यहाँ भी क्या लिखा है, कमिंग स्टॉर्म। अब दोनों को थोड़ा सा फिर से पढ़ के देखना पड़ेगा। I said to my wife, I said to my wife that we had to brace for, we had to be bracing for. ये देखिए यहाँ क्या था, वी हैड टू ब्रेस, तो ये टू ब्रेस का टू ब्रेस ही रहेगा। ये देखिए टू बी ब्रेसिंग, ये क्या किया, तो बी ई बी के बाद पहले तो आई एन जी फॉर्म आता नहीं, ठीक है, और टू बी का यूज़ हम लोग कहाँ करते हैं, टू बी प्लस वर्ब के थर्ड फॉर्म का यूज़ करते हैं पैसिव में, इसलिए ये ऑप्शन नंबर डी क्या हो गया, ये कैंसिल हो गया। करेक्ट आंसर क्या बना, option number A, option number A, ठीक है। चलिए यहाँ से आगे चलते हैं, कुछ और नए क्वेश्चन की तरफ चलें। ये देखिए अगला क्वेश्चन फिर है हम लोगों के लिए थोड़ा सा इंपॉर्टेंट। क्यों है इंपॉर्टेंट, जरा ध्यान दीजिए इसमें। ये रिपोर्टिंग वर्ब सेड है, रिपोर्टिंग वर्ब क्या है, सेड है, और सब में देखिए क्या है, सेड है, तो इस आधार पे कहीं कोई चेंजेस नहीं है। अब देखिए यहाँ पे हम लोगों को क्या देखने को मिल रहा है, ये दे क्या है, प्लूरल है, और ये भी क्या है, प्लूरल है, तो अब तो ये चेंज करेगा, अब तो ये चेंज करेगा, ठीक है। और दूसरी बात कि हैव को किसमें कन्वर्ट करेंगे, हैड में, तो चलिए सबसे पहले हैड देख लें, ये दोनों में हैड नहीं है, तो ऑप्शन नंबर सी और डी दोनों कैंसिल, यहाँ भी हैड है, यहाँ भी हैड है, ठीक है। हैड बीन वेटिंग हियर, अब देखिए ये जो हियर है, हियर को किसमें कन्वर्ट करना है, देयर में, यहाँ भी देयर, यहाँ भी देयर, ठीक है। तो आगे वाले पार्ट में कहीं कोई चेंजेस हम, हम, हम लोगों को देखने की ज़रूरत नहीं है। तो सिंपली इसको जब चेंज करेंगे तो ये फर्स्ट पर्सन चेंज करेगा रिपोर्टिंग वर्ब के सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग, तो वी का हम लोग क्या लिखेंगे, दे लिखेंगे, तो वी का दे यहाँ लिखा हुआ है, वी का दे यहाँ पे नहीं लिखा गया, इसलिए ये ऑप्शन नंबर ए कैंसिल हो गया, हमारा करेक्ट आंसर बना ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। बात समझ में आ रही है। नेक्स्ट, अब यहाँ से आगे चलते हैं, कुछ और क्वेश्चन को हम लोग देखने का प्रयास करते हैं। अब फिर देखिए ये क्वेश्चन भी आपके लिए थोड़ा सा बढ़िया सा क्वेश्चन है। क्यों है भाई बढ़िया सा क्वेश्चन, क्यों है थोड़ा सा अलग सा क्वेश्चन, क्योंकि इसमें देखिए एक अलग वर्ड यूज कर लिया गया, यहाँ पे सर या मैडम, तो यहाँ पे एक रेस्पेक्टिव वर्ड का यूज कर लिया गया, रेस्पेक्टिव वर्ड का यूज किया गया, ठीक है, या सैल्यूटेशन का यूज किया गया। तो जैसे ही इस सैल्यूटेशन वर्ड का यूज किया गया, इसको लेके आप में से कुछ बच्चों को कंफ्यूजन हो सकता है। तो सबसे पहले यहाँ पे हम लोगों को क्या करने की जरूरत है, देखिए Mahesh said to the interviewer, तो सबसे पहले सेड टू को किसमें कन्वर्ट कर लेंगे, टोल्ड में। तो आ जाइए सबसे पहले चेक कर लें, सब में देखिए टोल्ड ही लिखा हुआ है, told the interviewer, told the interviewer, told the interviewer, told the interviewer, यहाँ तक सब में सही है। अब डबल इन्वर्टेड कॉमा के बदले क्या चाहिए हमें, दैट चाहिए। देखिए पहले वाले क्वेश्चन में दैट है, इंटरव्यूअर के बाद दैट है नहीं है, तो ऑप्शन नंबर ए कैंसिल हो गया। बी में देखिए इंटरव्यूअर के बाद दैट है, हाँ है, थर्ड में भी है, और ऑप्शन नंबर सी में देखे जरा, ऑप्शन नंबर सी में भी देखिए इंटरव्यूअर के बाद दैट नहीं लिखा हुआ है, तो ऑप्शन नंबर डी भी क्या हो गया, कैंसिल हो गया। चार में दो ऑप्शन कैंसिल हो गए। अब आगे चलते हैं, ये जो सर या मैडम लगा हुआ होता है तो ये रिस्पेक्टिव वर्ड है, इससे सेंटेंस पे कहीं कोई ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता, तो आप इसको इग्नोर कर दीजिए, भूल जाइए। अब क्या मिला हमें यहाँ पे, अब मिला सर के बाद आई, तो आई किसके अकॉर्डिंग चेंज करेगा, रिपोर्टिंग वर्ब के सब्जेक्ट अर्थात महेश, महेश के अकॉर्डिंग चेंज करेगा, तो ये हो जाएगा आई का क्या हो जाएगा, आई का हो जाएगा ही, ठीक है। और ये वॉज, वॉज क्या है, वर्ब का सेकंड फॉर्म, सेकंड फॉर्म यानी पास्ट इंडिफरेंट, तो पास्ट इंडिफरेंट को कहाँ चेंज करते हैं, पास्ट इंडिफरेंट को हम लोग चेंज करते हैं पास्ट परफेक्ट में। तो हमें क्या चाहिए, हमें चाहिए ही हैड, हमें क्या चाहिए, ही हैड। अब चेक कर लीजिए, दैट के बाद ही हैड यहाँ लगा हुआ है, यहाँ देखिए ही हैड है क्या, नहीं है, तो हमारा करेक्ट आंसर क्या बन गया, ऑप्शन नंबर बी, और सी क्या हो गया, कैंसिल हो गया, ठीक है। आप देख पा रहे हैं कि हम लोग सिर्फ रिपोर्टिंग वर्ब, हम लोग सिर्फ रिपोर्टिंग वर्ब और उसके बाद रिपोर्टेड स्पीच का सब्जेक्ट और वर्ब अर्थात इसका टेंस पकड़ के सिर्फ इतने को ही फोकस करके, इतने को ही हम लोग डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में कन्वर्ट करके अपने सारे क्वेश्चन का आंसर कर पा रहे हैं, ठीक है। चाहे वो सेंटेंस छोटा सा हो या बड़ा सा हो। ये सब छोटे छोटे सेंटेंस है, इसको हम लोग स्किप करते हैं। अब चूंकि ये थोड़ा सा आपके एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है, इसलिए आइए इसको हम लोग यहाँ पे सॉल्व करने का प्रयास करते हैं, ठीक है। अब यहाँ ध्यान से जरा देखिए, इस क्वेश्चन में आपको क्या देखने को मिल रहा है। ये क्वेश्चन फिर से आपके लिए थोड़ा सा कंफ्यूजन से भरा हुआ है, क्योंकि ये हमारा रिपोर्टिंग वर्ब, ये हमारा सब्जेक्ट, रिपोर्टिंग वर्ब का अपना ऑब्जेक्ट नहीं है। और डबल इन्वर्टेड कॉमा में देखिए यहाँ पे आपको दीपक यहाँ पे नाउन दिखाई दे रहा है, लेकिन आप ध्यान दीजिए ये नाउन कॉमा से सेपरेट किया हुआ नहीं है। यदि ये नाउन कॉमा से सेपरेट किया हुआ होता तो इनडायरेक्ट के लिए ये हमारे रिपोर्टिंग वर्ब सेट का ऑब्जेक्ट हो जाता, तो हम इनडायरेक्ट में लिखते टोल्ड दीपक, ठीक है। लेकिन ये कॉमा से सेपरेट किया हुआ नहीं है तो हम इसको रिपोर्टिंग वर्ब का ऑब्जेक्ट नहीं मान सकते, ये जहां है वहीं रहेगा, ठीक है। बात समझ में आ रही है। तो हमारा अब इस सेंटेंस में जब इसका हम लोग डायरेक्ट से इनडायरेक्ट बनाएंगे तो सेड का सेड ही लिखेंगे। देखिए चारों में सेड ही लिखा हुआ है, उसके बाद देखिए चारों में दैट लगा हुआ है, दीपक जैसे वैसे ही रहेगा। ये स्लिप्ड क्या है, ये वर्ब का सेकंड फॉर्म है, वर्ब का सेकंड फॉर्म है, अर्थात ये पास्ट इंडिफरेंट में है, पास्ट इंडिफरेंट है तो इसको कहाँ चेंज करेंगे, पास्ट परफेक्ट में चेंज करेंगे। कहाँ चेंज करेंगे, तो इसको हम लोग चेंज करेंगे पास्ट परफेक्ट में। पास्ट परफेक्ट में लेके आइए तो हमें क्या मिलेगा, तो हमें मिलेगा हैड स्लिप्ड। क्या मिलेगा, हैड स्लिप्ड। अब आ जाइए सीधा, आप चेक कीजिए दीपक हैड स्लिप्ड है क्या, नहीं है, नहीं है तो ये ऑप्शन नंबर ए क्या हो गया, कैंसिल हो गया। दूसरे में हैड स्लिप्ड है क्या, नहीं है, ये भी कैंसिल। तीसरे में हैड स्लिप्ड है, नहीं है, ये भी कैंसिल। चौथे में देखिए हैड स्लिप्ड है, है तो ये हो गया हमारा आंसर, अर्थात आंसर बना ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, बात समझ में आ रही है। ये भी देखिए आपके प्रीवियस ईयर में पूछा गया क्वेश्चन है।
अब यहाँ से हम लोग आगे निकलते हैं। ये सब छोटे छोटे क्वेश्चन है। ये देखिए बियर बोर बॉर्न, इसमें आप में से कुछ बच्चों को थोड़ा सा कन्फ्यूजन हो सकता है। क्या कन्फ्यूजन हो सकता है भाई? तो सेड that, देखिए सबसे पहले इस क्वेश्चन में हम लोग क्या करेंगे, टोल्ड तो लिखेंगे नहीं, सेड that, said that, यहाँ पे सेड के बाद दैट है ही नहीं, ये भी कैंसिल हो गया, ठीक है। अभी आई का क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा, चूंकि ग्रैंड मदर है, फीमेल है, तो आई का क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। तो यहाँ देखिए सी लिखा हुआ है। अब ये बोर क्या है, ये वर्ब का सेकंड फॉर्म, ठीक है, past indefinite, past indefinite को जब कन्वर्ट करेंगे तो वो कन्वर्ट होगा किसमें, पास्ट परफेक्ट में। पास्ट परफेक्ट में क्या लिखेंगे, हैड। तो सबसे पहले हैड देख लीजिए, इसमें है क्या हैड, नहीं है, तो ऑप्शन नंबर बी भी कैंसिल हो गया। A cancel, B cancel, D cancel, जो बचा वो आंसर। आगे हमें देखने की, सोचने की, समझने की कोई ज़रूरत ही नहीं है। तो ये थोड़े से बड़े क्वेश्चन है, ये थोड़ा सा बड़ा क्वेश्चन है, आइए इसको थोड़ा सा हम लोग ट्राई करें और उसके बाद फिर चलते हैं हम लोग कुछ नए टाइप के क्वेश्चन में। तो नए टाइप के क्वेश्चन को हम लोग बनाना शुरू करें, उसके बाद इस, उसके पहले इस क्वेश्चन को ज़रा सा हम लोग ट्राई करते हैं सॉल्व करने का। यहाँ पे देखिए सेड और डबल इन्वर्टेड कॉमा में देखिए कहीं भी सेकंड पर्सन प्रेजेंट नहीं है, तो सारे के सारे इनडायरेक्ट में हम क्या लिखेंगे, हम सेड ही लिखेंगे। तो he said चाहिए, यहाँ पे देखिए ही सेइंग गलत हो गया, ही शैल बी सेइंग ये भी गलत, ही शैल से ये भी गलत, he said, सीधा आंसर यहीं से हो गया हमारा आंसर ऑप्शन नंबर डी। आगे कुछ भी देखने की ज़रूरत ही नहीं है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं हम लोग यहाँ से। He said the dog died, या बना सकते हैं। अब ये देखिए ये थोड़ा सा अलग टाइप का क्वेश्चन है। फिर यहाँ पे कैसे है अलग भाई, तो यहाँ पे देखिए पहला क्वेश्चन जो हम लोग बनाए थे वहाँ यहाँ पे क्या लिखा हुआ था, तो यहाँ पे लिखा हुआ था उसमें रानी, यहाँ पे क्या लिखा हुआ है सी, प्रोनाउन यूज कर लिया गया। तो हमने क्या बताया, ये है प्लूरल, ये है सिंगुलर। तो सबसे पहले इसका प्लूरल फॉर्म यूज कर लें, तो थर्ड पर्सन में एक ही प्लूरल नंबर होता है दे। अब दे के अकॉर्डिंग इसको चेंज करेंगे तो वी का क्या हो जाएगा, दे हो जाएगा, ठीक है। और ये देखिए वर, वर थिंकिंग है, अर्थात ये कौन से टेंस में है, तो ये टेंस है इसका पास्ट कंटिन्यूअस। तो पास्ट कंटिन्यूअस को कहाँ चेंज करते हैं, पास्ट कंटिन्यूअस को हम लोग चेंज करते हैं पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस में, ठीक है। तो हमें इसकी जगह चाहिए हैड बीन थिंकिंग, ऐसा करके <clears throat> हैड बीन थिंकिंग, ठीक है। तो सबसे पहले we, we had been thinking, अब आ जाइए we had been, we had been, we had been, sorry they had been, we का हो जाएगा दे, दे हैड बीन है क्या, नहीं है, नहीं है तो कैंसिल, दे हैड बीन है, नहीं है तो कैंसिल, दे हैड बीन है, नहीं है तो कैंसिल, दे हैड बीन है, है, है तो आंसर हो गया हमारा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। नेक्स्ट, ज़्यादा कुछ दिमाग लगाने की ज़रूरत ही नहीं है। अब ये सब क्वेश्चन आसान से हैं, आप इनको खुद से सॉल्व करेंगे। अब हम आपको लेकर चले थोड़ा सा अलग डायरेक्शन में। यहाँ देखिए ये वही क्वेश्चन है जिसके बारे में हमने अभी थोड़ी देर पहले आपको बोर्ड पे समझाया था। यहाँ पे देखिए रिपोर्टिंग वर्ब क्या लिखा हुआ है, रिपोर्टिंग वर्ब लिखा हुआ है सेड, ये क्या है, ये हमारा रिपोर्टिंग वर्ब, ये रिपोर्टिंग वर्ब का सब्जेक्ट है। और ये देखिए रोहित नाउन है और कॉमा से सेपरेट करके दिया हुआ है, अर्थात ये हमारे रिपोर्टिंग वर्ब सेट का ये ऑब्जेक्ट है। इनडायरेक्ट में हम इसको बाहर निकाल लेंगे, तो इनडायरेक्ट में हम लिखेंगे टोल्ड रोहित, क्या लिखेंगे, टोल्ड रोहित। आ जाइए सबसे पहले देखिए टोल्ड रोहित, Told Rohit, told Rohit, told Rohit. समय देख लीजिए दैट लगा हुआ है कि नहीं, यहाँ देखिए दैट है, यहाँ दैट है, यहाँ दैट नहीं है, तो option number A cancel, option number C cancel, दोनों कैंसिल हो गया। अब देखिए यू, यू किसके अकॉर्डिंग चेंज करेगा, you change करेगा रोहित के अकॉर्डिंग, तो यू की जगह क्या लिखेंगे, ही लिखेंगे। विल का क्या हो जाएगा, वुड, ही वुड। अब आ जाइए जो दो ऑप्शन बचे थे उसमें ही वुड को देख लें, ही वुड है नहीं है, ही वुड है, है, तो ये हो गया हमारा आंसर, ये हो गया कैंसिल। क्लियर, <clears throat> बात समझ में आ रही है? तो आपको यहाँ से इस टाइप के सेंटेंसेस को देखने को मिलते हैं। अब ये देखिए, ये एक थोड़ा सा और अलग पैटर्न का क्वेश्चन, ये भी आपके CHSL 2018 में पूछा गया क्वेश्चन है। इसमें जरा ध्यान दीजिए, यहाँ पे क्या है, चीयर अप फादर, ठीक है। I shall go and get work somewhere said Jane. Jane ऐसा बोल रहा है। तो सबसे पहले देखिए ये क्या है हमारा, ये क्या है, तो ये हमारा रिपोर्टिंग वर्ब, ये क्या है, रिपोर्टिंग वर्ब का सब्जेक्ट, ठीक है। और डबल इन्वर्टेड कॉमा में ये देखिए चीयर अप फादर, और फादर क्या है, कॉमन नाउन है, कैसे दिया हुआ है, कॉमा से सेपरेट किया हुआ है। आप इसको देख सकते हैं कि ये कॉमा से सेपरेट किया हुआ है, ये कॉमा से सेपरेट किया हुआ है। अब चूंकि ये कॉमा से सेपरेट किया हुआ है तो इसका मीनिंग ये है कि इस रिपोर्टिंग वर्ब का वो क्या बन जाएगा, फादर क्या बन जाएगा, ऑब्जेक्ट बन जाएगा, ठीक है। इस रिपोर्टिंग वर्ब का वो क्या बन जाएगा, ऑब्जेक्ट बन जाएगा, अर्थात उसको हम लोग कहाँ यूज करेंगे, दैट के पहले यूज करेंगे, ठीक है। अब देखिए ये चीयर अप, चीयर अप मतलब खुश हो जाइए, जश्न मनाइए, ठीक है। ये कौन कह रहा है, जेन कह रहा है, उनका लड़का या लड़की हो सकता है, ठीक है। अब जरा ऑप्शन आप चेक कीजिए, सबसे पहले ये सेट किस टेंस में था, पास्ट में। अब जरा ऑप्शन आप चेक करें, यहाँ पे देखिए आस्क्ड लिखा हुआ है, पास्ट में है, ये आस्क हो गया प्रेजेंट में, ये कैंसिल हो गया, ये आस्क्ड ये हो सकता है, ये आस्क ये भी कैंसिल। टेंस के आधार पे हम लोगों ने रिपोर्टिंग वर्ब के टेंस के आधार पे हम लोगों ने दो ऑप्शन को एलिमिनेट कर दिया, ठीक है। अब आ जाइए यहाँ पे, ये देखिए asked her father, asked her father मतलब जेन क्या है, एक फीमेल है, ठीक है। अब यहाँ देखिए दोनों में क्या लगा हुआ है, टू लगा हुआ है, to cheer up, to cheer up, ठीक है। अब इसके आगे पढ़िए आप क्या लिखा हुआ है, I shall go and get work somewhere, तो मैं कहीं जाऊंगा और जाके कोई ना कोई काम ढूंढ लूंगा, कोई ना कोई काम करूंगा, इसलिए आप खुश हो जाइए। अब देखिए हमारे पास जो दो ऑप्शन बचे थे इसमें लगा, लिखा हुआ है बिकॉज, बिकॉज मतलब क्योंकि, बिकॉज का यूज हम लोग करते हैं तब जब कोई काम हो चुका होता है, जब कोई काम हो चुका होता है उसके बारे में आपको इन्फॉर्म करना होता है, तो उसके लिए हम लोग यूज़ करते हैं बिकॉज। लेकिन यदि कोई काम हुआ नहीं है, हो सकता है, होने वाला है, हुआ नहीं है, उसको इन्फॉर्म करना हो तो ऐसे केस में हम लोग यूज़ कर लेंगे एज का, ठीक है। तो हमारा करेक्ट आंसर क्या बन जाएगा, हमारा करेक्ट आंसर बनेगा option number D. Correct answer क्या बनेगा, ऑप्शन नंबर डी। और ये ऑप्शन नंबर बी क्या हो गया, ये हो गया कैंसल, ठीक है, क्योंकि इसमें या इस सेंटेंस के अकॉर्डिंग चूंकि यहाँ पे बिकॉज लगा हुआ है, मतलब वो पहले ही जा चुकी है और काम करना कहीं ना कहीं शुरू कर चुकी है, ठीक है, जबकि ऐसा यहाँ पे गिवन नहीं। तो देखिए ये बात हमने आपको वॉइस को पढ़ाते समय भी बताया था और अभी भी हम आपको बता रहे हैं। क्या बता रहे हैं भाई, तो हम आपको अभी भी ये बताने का प्रयास कर रहे हैं कि जब भी कभी आप किसी भी वर्ब का वॉइस चेंज करते हैं या किसी भी सेंटेंस का आप narration चेंज करते हैं, डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में ले जाएं या इनडायरेक्ट से डायरेक्ट में ले जाएं, उसकी तीन चीज़ें कभी चेंज नहीं करेगी। इसका आपको विशेष रूप से ध्यान रखना होता है। क्या? पहला मीनिंग, दूसरा मोड और तीसरा टेंस। मीनिंग, मोड और टेंस, ये तीन चीज़ें कभी भी चेंज नहीं करनी चाहिए। तो यहाँ पे बताया जा रहा है कि जेन जाएगी और कहीं ना कहीं काम ढूंढेगी, जबकि इस ऑप्शन नंबर बी में बताया गया कि वो कहीं चली गई और काम कहीं ना कहीं ढूंढ ली। यहाँ पे काम पहले हो चुका है, यहाँ पे काम होना बाकी है, यहाँ पे काम होना बाकी है। ये फ्यूचर के सेंस को एक्सप्रेस कर रहा है, इसलिए ये ऑप्शन नंबर बी क्या हो गया, कैंसिल हो गया। ठीक है, चलिए यहाँ से आगे बढ़ते हैं। अब ये सब सिंपल से क्वेश्चन है, यहाँ पे आइए, इस क्वेश्चन को हम लोग थोड़ा सा समझना शुरू करें। ये थोड़ा सा बढ़िया सा क्वेश्चन दिख रहा है। यहाँ पे देखिए, अभी तक हम लोग जो, अ, जितने भी क्वेश्चन अभी तक हम लोगों ने सीखे, सॉल्व किए, उन सब में हम लोगों ने ये देखा कि रिपोर्टिंग वर्ब का टेंस या तो प्रेजेंट होता था, प्रेजेंट इंडिफिनिट होता था, या तो फ्यूचर इंडिफिनिट होता था, या तो पास्ट इंडिफिनिट होता था। ये तीन ही टेंस हम लोगों ने पढ़े। अब यहाँ पे देखिए क्या लिखा हुआ है, हैज जस्ट सेड, अर्थात ये कहाँ चला गया, प्रेजेंट परफेक्ट में चला गया, प्रेजेंट परफेक्ट में। ऐसे भी हम सबों ने जब टेंस पढ़ा था तो हमने आपको बताया था यदि किसी भी सेंटेंस में जस्ट लगा हो, जस्ट नाउ लगा हो, ठीक है, ऑलरेडी लगा हो, ठीक है, तो लेटली लगा हो, रिसेंटली लगा हो, सो फार लगा हो, येट लगा हो, तो वो सब सेंटेंस कहाँ रहते हैं, वो सब सेंटेंस रहते हैं प्रेजेंट परफेक्ट में। ठीक है, अब यहाँ देखिए जस्ट लगा हुआ है और ये देखिए हैज के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म लगा हुआ है, ये प्रेजेंट परफेक्ट में है। तो इसका टेंस कभी चेंज नहीं करता, रिपोर्टिंग वर्ब का टेंस कभी चेंज नहीं करता है, रिपोर्टिंग वर्ब का टेंस कभी भी चेंज नहीं करता है। तो ये जैसे हम लोग इसको वैसे ही लिखेंगे, ही हैज जस्ट सेड। देखिए चारों में देखिए ही हैज जस्ट सेड, इसको सीखने की जरूरत है। यहाँ पे हम लोग स्लो हो जाते हैं, स्लो होकर सीखने का प्रयास करते हैं। उसके बाद देखिए चारों में दैट लगा हुआ है, यहाँ तक के पार्ट में कहीं कोई एरर बनेगा ही नहीं। ठीक है, अब जो भी एरर बनेगा इसके बाद वाले पार्ट में बनेगा। ये देखिए माई, माई किसके अकॉर्डिंग, ही के अकॉर्डिंग चेंज करेगा, तो माई का क्या हो जाएगा, हिज, और इस विल का क्या हो जाएगा, वुड। तो his son would be, his son would be, ठीक है, his son would be. यहाँ देखिए his son would be, ये देखिए माई सन है, गलत हो गया। His son would be, यहाँ देखिए his son would be, ये भी गलत हो गया। यहाँ भी his son would be, इसमें भी नहीं, ये भी गलत हो गया। His son would have, तो ये देखिए बी का ही हैव फॉर्म होता है, ठीक है, बी का ही फॉर्म हैव भी होता है। तो ये क्या हो गया, ये हो गया हमारा आंसर। ये क्या हो गया, ये हो गया हमारा आंसर। ठीक है, अब ऐसा क्यों हो रहा है भाई? अब आप में से कई बच्चों को लगेगा सर ये क्या हो रहा है। तो सबसे पहले हमें चाहिए था इस विल का पास्ट वुड चाहिए था। विल का पास्ट वुड सिर्फ यहाँ पे लिखा हुआ, विल का पास्ट वुड यहाँ पे नहीं है, विल का पास्ट वुड यहाँ पे नहीं है, विल का पास्ट वुड यहाँ पे नहीं है, इसलिए ये option number A B C तीनों ही ऑप्शन एक साथ कैंसिल हो गए। ठीक है, और ये देखिए ये क्या है, मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब है। तो किसी भी मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब के बाद दूसरा जो भी वर्ब आए उसको हम लोग रखते हैं वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में। यहाँ देखिए ये भी क्या है, ये भी है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, ये भी क्या है, ये भी है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म।
ये भी है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, ठीक है, बात समझ में आ रही है। और ये हैव के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म आता है तो ये लगा हुआ है, ठीक है। तो आगे की चीज़ों से हमें कोई मतलब नहीं है। नेक्स्ट यहाँ से हम आगे बढ़ते हैं। अब देखिए ये क्वेश्चन भी आपको अच्छा सा यहाँ पे दिखाई दे रहा है। इसमें अच्छा सा बात क्या है, सीखने के लायक क्या है भाई, तो यहाँ पे देखिए आपको दिखाई दे रहा है should have tried, should have tried अर्थात modal plus have plus verb का थर्ड फॉर्म आपको देखने को मिल रहा है, ठीक है। और आपको क्या देखने को मिल रहा है, ये देखिए यहाँ टोल्ड दिया हुआ है, ये है, ये हमारा रिपोर्टिंग वर्ब, ये रिपोर्टिंग वर्ब का सब्जेक्ट, ये रिपोर्टिंग वर्ब का ऑब्जेक्ट, ये दैट लगा हुआ है, ये इनडायरेक्ट है, ये इनडायरेक्ट है, बात समझ में आ रही है। ये कैसा है, ये इनडायरेक्ट है। अब जब ये इनडायरेक्ट में गिवन है तो हम लोग इसका डायरेक्ट जब बनाएंगे तो हम लोग वहाँ पे क्या लिखेंगे, तो सबसे पहले सेड को लिख लेंगे। तो यहाँ देखिए सेड लिखा हुआ है, सेड लिखा हुआ है, सेड लिखा हुआ है, ये देखिए सेड टू लिखा हुआ है, ठीक है, सेड टू लिखा हुआ है। और देखिए यहाँ पे, अब यहाँ पे जरा देखिए ये सेड टू पवन में भी ये हो सकता है, ठीक है। ये देखिए पवन और ये कॉमा से सेपरेट किया हुआ नहीं है तो ये हमारा पहले ही गलत हो गया, क्योंकि कॉमा से सेपरेट किया हुआ होता तो बाहर निकाल के हम सेड पवन लिखते, सेड टू पवन या टोल्ड पवन लिखते, जैसा कि यहाँ पे लिखा गया है। तो या तो आंसर ये होगा, या तो आंसर ये होगा, या तो आंसर ये होगा, ए सी या डी, इन्हीं तीनों में से कोई एक हमारा आंसर होगा। अब जरा आप यहाँ देखिए इस पर्सन पे ध्यान दीजिए, ये किसके अकॉर्डिंग चेंज किया है, इसके अकॉर्डिंग, अर्थात यहाँ पे क्या यूज़ किया गया होगा, वी का यूज़ किया होगा, और वी का जैसे ही यूज़ किया होगा तो ही के जगह सबसे पहले हम लोग ही को कन्वर्ट किए होंगे दे में, और तब दे को हम लोगों ने चेंज किया होगा वी से। तो अब कहने का मतलब ये है कि डबल इन्वर्टेड कॉमा में हमें यहाँ पे क्या चाहिए, तो हमें यहाँ पे चाहिए वी। देखिए यहाँ पे वी, वी लिखा हुआ है, we should have tried harder, ठीक है। अब ये जब शुड होता है तो शुड का टेंस चेंज नहीं करता है, अगर सेल होता है तो सेल को शुड में कन्वर्ट करते हैं, विल को वुड में कन्वर्ट करते हैं, वुड ऑलरेडी लिखा हुआ हो तो उसका टेंस चेंज हम लोग नहीं करते, ठीक है। बात समझ में आ रही है। अब आगे बढ़िए, इसमें देखिए डोंट ये नेगेटिव बना दिया तो ये भी कैंसिल हो गया। यहाँ देखिए we had tried harder, we had tried harder. अभी देखिए वी हैड ट्राइड, ये पास्ट परफेक्ट में है, पास्ट परफेक्ट हो तो इसका टेंस चेंज ही नहीं करता है, तो ये अगर लिखेंगे हम लोग तो इसका टेंस चेंज ही नहीं करेगा, इसके जगह हम लोग शुड हैव ट्राइड का यूज नहीं कर सकते, इसलिए ये भी कैंसिल हो गया। हमारे पास एक ही ऑप्शन बचा, ऑप्शन नंबर ए। तो इस क्वेश्चन का आंसर बना ऑप्शन नंबर ए। ये सब कुछ बेहद इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि जब भी ये कभी आपके एग्जाम में दिखाई पड़ते हैं तो आप में से मैक्सिमम बच्चे इसमें गलती करते हुए नजर आते हैं। आप में से मैक्सिमम बच्चों का ऐस, इस तरह का जो सेंटेंस होता है वो गलत हो जाता है, इस तरह का जो क्वेश्चन होता है उसको आप गलत आंसर करके आते हैं, ठीक है। अब यहाँ ये इस क्वेश्चन में फिर से देखिए जरा, यहाँ देखिए the teacher said to the Sorry, the teacher said to us. यहाँ पे क्या देखने को मिल रहा है, ये हमारा रिपोर्टिंग वर्ब, ये है रिपोर्टिंग वर्ब, ये है सब्जेक्ट, ये है ऑब्जेक्ट, ठीक है, क्लियर है। अब आ जाइए इसमें जरा देखिए हम लोग, तो ये फर्स्ट पर्सन फर्स्ट पर्सन किसके अकॉर्डिंग चेंज करेगा, टीचर के अकॉर्डिंग, ठीक है। तो टीचर की जगह हम क्या यूज़ कर लेंगे, ही का यूज़ करेंगे, ठीक है। और ये देखिए विल का क्या हो जाएगा, वुड, तो ही वुड। सबसे पहले आप चेक कर लीजिए दैट के बाद ही वुड कहाँ पे लगा हुआ, ही वुड है नहीं है तो कैंसिल हो गया, ही वुड है नहीं है तो ये भी कैंसिल हो गया, ही वुड है नहीं है तो ये भी कैंसिल हो गया। यहाँ देखिए ही वुड मिला तो ये हो गया हमारा आंसर, ठीक है। अब इसको हमने हाईलाइट क्यों किया हुआ है, इसको हम आपको थोड़ा सा आराम से समझाने का प्रयास करें। देखिए इसको हाईलाइट करने का रीज़न ये था कि अभी तक हम लोगों ने जितने भी क्वेश्चन सॉल्व किए या अभी तक हमारा आपका जो माइंडसेट बना हुआ है वो ये कि रिपोर्टिंग वर्ब से को हमेशा हम लोग टेल में कन्वर्ट करते हैं, से रहेगा तो टेल, सेज रहेगा तो टेल्स और सेड रहेगा तो टोल्ड, ठीक है। कंक्लूजन ये है कि से को हम लोग टेल में कन्वर्ट करते हैं। यहाँ पे देखिए आपको से का टेल दिखाई नहीं दे रहा है, यहाँ पे कहीं भी टोल्ड आपको दिखाई नहीं दे रहा है। ध्यान दीजिए, the teacher said to us, teacher ने हम लोगों से कहा, इसका हिंदी हम आपको समझाने का प्रयास कर रहे हैं। I will be taking an extra class tomorrow, मतलब कल हम एक एक्स्ट्रा क्लास लेने जा रहे हैं, कल हम एक एक्स्ट्रा क्लास लेंगे, ठीक है। तो ये टीचर क्या कर रहे हैं, बच्चों को इन्फॉर्म कर रहे हैं कि आप इसके लिए पहले से ऑलरेडी तैयार रहिएगा, ठीक है। ये हम आपको हाईलाइट करके अलग से इस पे फोकस करके स्लो करके हम लोग यहाँ पे इसलिए सीखने समझने का प्रयास कर रहे हैं क्योंकि अब इसके आगे जैसे जैसे हम लोग आगे की तरफ बढ़ेंगे वहाँ पे आप देखिएगा कि जो रिपोर्टिंग वर्ब से है ये किसी भी प्रकार के अप्रोप्रिएट वर्ड में चेंज कर सकता है। इसके बदले हम कुछ भी लिख सकते हैं और क्या लिखेंगे, किसको हम सही मानेंगे, ये डिपेंड करेगा इस गिवन आर एस के अर्थात डबल इन्वर्टेड कॉमा के अंदर जो सेंटेंस गिवन है इस सेंटेंस के टोन पे, इसके सेंस पे डिपेंड करेगा, ठीक है। बात समझ में आई? तो अभी जैसे यहाँ पे आपको इन्फॉर्म मिल रहा है ऐसे ही आपको कभी यहाँ पे प्रपोज मिलेगा, कभी वॉर्न मिलेगा, कुछ भी इस तरीके का वर्ड आपको दिखाई पड़ सकता है, ठीक है। तो अब धीरे धीरे हम लोग मैच्योरिटी की तरफ चलें, आगे एडवांस लेवल की तरफ चलना है हम लोगों को, तो इन चीज़ों को हम लोगों को सीखना ही होगा, ठीक है। चलिए यहाँ से आगे बढ़ते हैं। अब ये देखिए, ये एक क्वेश्चन है, इसको हम लोग स्किप करते हैं, इसमें थोड़ा सा ग्रामेटिकल मिस्टेक है। इस क्वेश्चन में हम लोग आते हैं, I have been exercising for many years claimed Parvati. देखिए अब यहाँ पे क्या आ गया, क्लेम्ड आ गया। यहाँ पे रिपोर्टिंग वर्ब से नहीं है, यहाँ पे क्या है, क्लेम है, ठीक है। अब जरा आप इसका इनडायरेक्ट देखिए, इनडायरेक्ट में देखिए सब में क्या दिखाई दे रहा है, क्लेम ही दिखाई दे रहा है।
ठीक है। अब देखिए ये था हमारा रिपोर्टिंग वर्ब, ये क्या था, ये था रिपोर्टिंग वर्ब, ये क्या है, ये है सब्जेक्ट, ठीक है। देखिए इन्वर्जन लागू हो गया, एडवर्ब का इन्वर्जन, ठीक है। अब देखिए इसके बाद हम लोग क्या करते हैं, इसके बाद देखिए ये क्या है, ये हमारा आर एस, यहाँ से है डबल इन्वर्टेड कॉमा, आई है फर्स्ट पर्सन, ये किसके अकॉर्डिंग चेंज करेगा, पार्वती के अकॉर्डिंग चेंज करेगा। पार्वती क्या है भाई, फीमेल है, देखिए सबके लिए यहाँ पे फीमेल वर्ड का यूज भी कर लिया, ठीक है। अब ये हैव, हैव को किसमें चेंज करेंगे, हैड में चेंज करेंगे। आप सिंपली हैड ढूंढ लीजिए, यहाँ देखिए हैड है नहीं है कैंसिल, हैड है नहीं है कैंसिल, हैड है तो हाँ इसमें हैड है, इसमें नहीं है, ये भी cancel. Option number A cancel, C cancel, D cancel, एक ही आंसर बचा ऑप्शन नंबर बी। क्या बचा, ऑप्शन नंबर बी। आगे कुछ भी हमें चेक करने की ज़रूरत ही नहीं है। अब इसके आगे हम लोग यहाँ से मॉडल वर्ब के बारे में पढ़ना शुरू करेंगे। किसके बारे में, मॉडल ऑक्सिलियरी वर्ब के बारे में पढ़ना शुरू करेंगे कि उसका हम लोग डायरेक्ट से इनडायरेक्ट कैसे बनाते हैं। जैसे वॉइस जब हम लोग पढ़ रहे थे तो वॉइस में भी हमने आपको इसके बारे में पढ़ाया था, ठीक है, बात समझ में आ रही है। वॉइस में भी हमने आपको इसके बारे में पढ़ाया था। अब देखिए यहाँ पे आपको शुरू होते ही सबसे पहले आपको क्या देखने को मिल रहा है, तो सबसे पहले देखिए अब आपको यहाँ पे ये मिला आर एस, ये क्या है हमारा, ये है आर एस, ठीक है, reported speech double inverted comma के अंदर वाला सेंटेंस, ठीक है। अब ये देखिए यहाँ पे ये क्या मिला, ये हमारा आरवी रिपोर्टिंग वर्ब, देखिए ये फिर चेंज कर गया, ठीक है। इसीलिए थोड़ी देर पहले हमने आपको अलर्ट किया कि अब हम लोग जैसे जैसे आगे बढ़ रहे हैं तो यहाँ रिपोर्टिंग वर्ब से और टेल की जगह कुछ और भी लिखा हुआ आपको दिखाई पड़ सकता है, डायरेक्ट में इनडायरेक्ट में, ठीक है। चलिए तो इससे अब आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। ये हमारा सब्जेक्ट और ये क्या हो गया, ये हो गया हमारा ऑब्जेक्ट, ठीक है, एट हिज वॉच, ये हो गया हमारा ऑब्जेक्ट, ठीक है, बात समझ में आ रही है। चलिए यहाँ से आगे बढ़ते हैं हम लोग। ये रहा ग्लांस्ड एट हिज वॉच, तो यहाँ तक के पार्ट में तो कहीं कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, ठीक है। यहाँ तक के पार्ट में हम लोगों को कहीं कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए और इसमें कहीं कोई चेंज नहीं होना चाहिए, इसमें कहीं कोई चेंज नहीं होना चाहिए, है भी नहीं। और उसके बाद देखिए सारे सेंटेंसेस में क्या लिखा हुआ, एंड, क्या लिखा हुआ, एंड, क्या लिखा हुआ, एंड, क्या लिखा हुआ, एंड। बात समझ में आ रही है। अब जरा आप इसको पढ़िए, एंड बाय द वे, और ऐसे ही आई मस्ट बी ऑफ, मतलब हमको यहाँ से तुरंत चले जाना चाहिए। इसने कहा ही ग्लांस्ड एट हिज वॉच, मतलब कोई व्यक्ति था उसने अपने घड़ी पर देखा और जैसे ही घड़ी पर उसकी नज़र पड़ी उसने कहा ओहो मुझे तुरंत यहाँ से चले जाना चाहिए, ठीक है, मुझे यहाँ से तुरंत जाना होगा, किसी काम के लिए उसका टाइम हो गया होगा, ठीक है। अब चलिए यहाँ देखिए हरीड अवे, हरीड अवे मतलब जल्दबाजी में चला गया, ये हम नहीं कर सकते। अब क्या यूज करेंगे, क्विकली वेंट अवे, तुरंत जल्दबाजी में चला गया, saying that he must go, ये कहते हुए चला गया कि उसको अवश्य जाना होगा, उसको अवश्य जाना चाहिए, ठीक है। Remarked that it was rather late and That he must go, may be ये हो सकता है। जरा थर्ड को पढ़े हम लोग, that remarked that he must leave at once, मतलब उसको तुरंत जाना पड़ेगा। जरा ध्यान दीजिए, सेंटेंस जो यहाँ पे गिवन है इनडायरेक्ट का, उसमें क्या बताया गया कि एक व्यक्ति है, उसने अपने घड़ी को देखा और जैसे ही उसने अपने घड़ी को देखा उसने कहा कि ओहो मुझे तो तुरंत जाना होगा। Must, I must be off, मुझे तुरंत यहाँ से, ऑफ का मतलब क्या होता है, दूर जाना, ठीक है, तो मुझे तुरंत यहाँ से जाना चाहिए। बात समझ में आ रही है, मुझे तुरंत यहाँ से जाना चाहिए। अब जरा ध्यान दीजिए, हरीड अवे तो ये हो गया गलत, जल्दबाजी में चला गया, ठीक है। आगे जरा ऑप्शन नंबर बी हम लोग पढ़ रहे थे, वेंट अवे मतलब चला गया, सेइंग दैट ये कहते हुए चला गया कि उसको जरूर जाना पड़ेगा। ये भी कैंसिल हो गया क्योंकि इसमें मीनिंग हमारा क्या हो जा रहा है, चेंज हो जा रहा है। यहाँ देखिए दैट ही मस्ट गो, कि उसके अवश्य जाना होगा, मीनिंग यहाँ भी चेंज कर गया, उसे तुरंत जाना होगा, तुरंत जाना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे मीनिंग, मोड और टेंस कभी चेंज नहीं कर सकता। ये तीन बातें हम सबों को वॉइस को सॉल्व करते हुए भी ध्यान रखना है और narration का क्वेश्चन बनाते हुए भी ध्यान रखना है, ठीक है। क्योंकि इस तरीके के जब भी कभी क्वेश्चन आपको आपके एग्जाम में दिखाई पड़ेंगे, ठीक है, इस तरीके के क्वेश्चन जब भी कभी आपको आपके एग्जाम में दिखाई पड़ेंगे तो ये आपको कंफ्यूज करेगा, इस पर ग्रामर के रूल लगते हुए अप्लाई होते हुए दिखाई नहीं पड़ेंगे, ठीक है। अब यहाँ देखिए आप में से कई बच्चों का एक नया डाउट आएगा, सर आपने तो पढ़ाया था कि इस मस्ट को हम लोग हैड टू में कन्वर्ट करते हैं, इस मस्ट को कहाँ कन्वर्ट करते हैं, हैड टू में कन्वर्ट करते हैं, ठीक है। सामान्य तौर पे मस्ट को हैड टू में कन्वर्ट करते हैं, जैसे कम का गो हम लोग कन्वर्ट करते हैं, लेकिन हर बार कम को गो में कन्वर्ट नहीं करते, हर बार मस्ट को हैड टू में कन्वर्ट नहीं करते, ठीक है। बात समझ में आ रही है। तो आज के क्लास को हम लोग यहीं पे स्टॉप करते हैं, फिर अगले क्लास में हम लोग इनकी भी चर्चा करेंगे कि कब हम लोग मस्ट को हैड टू में कन्वर्ट करते हैं, कब हम लोग मस्ट को हैड टू में कन्वर्ट नहीं करते, ठीक है। तो आज के अपने इस क्लास को हम लोग यहीं पे स्टॉप करते हैं, narration के थर्ड लेक्चर को यहीं पे हम लोग कंक्लूड करते हैं, यहीं पे विराम देते हैं, ठीक है। तो अगला क्लास हम लोगों का काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है, क्योंकि अगले क्लास में हम लोग क्या पढ़ेंगे, तो अगले क्लास में हम लोग इंटरोगेटिव सेंटेंस का डायरेक्ट से इनडायरेक्ट बनाना सीख लेंगे, ठीक है। और फिर उसके बाद वाले क्लास में हम लोग चलेंगे एक्सक्लेमेटरी की तरफ, या इंटरोगेटिव के बाद फिर हम लोग चलेंगे ऑर्डर, प्रोहिबिशन, रिक्वेस्ट, ठीक है। तो ये सब सेक्शन अभी हमारे बचे हुए हैं, ऑर्डर, प्रोहिबिशन, रिक्वेस्ट है, ऑप्टेटिव सेंटेंस है, ये भी बचा हुआ है, फिर उसके बाद एक्सक्लेमेटरी है, वो भी बचा हुआ है। तो इन सारी चीज़ों को हम लोग कवर करेंगे आगे के आने वाले क्लासेस में, दैट इज़ narration के लेक्चर नंबर 4 एंड narration के लेक्चर नंबर 5 में, ठीक है। तो आज के क्लास को यहीं पे हम लोग स्टॉप करते हैं, यहीं पे हम लोग विराम देते हैं, मिलते हैं हम लोग अगले लेक्चर में। तब तक के लिए आप सबों का बहुत बहुत आभार, बहुत बहुत धन्यवाद।